basic mathematics you should know part 1 okay सबसे पहले natural number natural number को nc node करते हैं कहां start होता है 1 2 3 4 and infinite second is whole number whole number कि किसे डेपने करता है w से 0 include कर दो 0 1 2 3 4 and so on okay then integers integers में क्या आएगा negative positive सारे number को include कर दो negative 2 3 4 and so on so on 1 2 3 4 in minus infinity से लेकर infinity तक next ratio number ratio number जिनको p by q की फॉर्म पलिख से मैं जो divide हो सके एसे number जिनको जब divide को तो एक solution मिल जाता है जिसका end हो जाता है जैसे 30 by 4 है तो 7.5 that's it okay यह ratio number है वैसे जिनको p by q की फॉर्म पर नहीं लिख से इसका मतलब क्या है कि कभी भी आपको answer ने देंगे यह कभी repeat नहीं करेंगे means अलग-अलग value आपको देते जाएंगे जैसे 22 by 7 3.14285 and so on so on कभी भी solve नहीं होगा वैसे जितनी भी अंडूर की टर्म है कि कभी भी solve नहीं होती ओके next इमेजिन नमबर वो नमबर है जैसे example के लिए मैं बोलता हूँ 25 को square root क्या होगा आप बोलों को 5 बोलता हूँ 25 को square root क्या होगा तो कोई ऐसे टर्म है जिसको square करने पर negative रहे नहीं रह सकता तो इस negative टर्म का अगर under root आ जाए तो उसको बोलते है इमेजिन नमबर इसको IOTA होते हैं क्या होते हैं IOTA under the root negative 1 ओके next complex number अब इनी दोनों के real number प्लस image नमबर को जो आप साथ में मिलाया जाता तो उसको बोलते हैं complex number next prime number प्राइम नमबर वो होते हैं जो खुद से डिवाइड होते है या फिर 1 से होते हैं जैसे 1 1 is not a prime number क्या प्राइड होगा फिरो 2 3 5 7 and 11 and so on so on okay next composite number जिसके more than two factor more than two factor हो जो किसी दो यह दो से जादा टर्म से डिवाइड हो जाए तो 2 है नहीं 3 है नहीं 4 है क्योंकि एक से भी टिवाइड होगा 2 से भी और 4 से भी okay so यह number लिख रहे हैं 4 6 8 9 and so on so hope you understand this and one more thing real number real number है हमने सारे नमबर है बस इन दोनों को छोड़की imaginary and complex okay hope you understand